हेलो दोस्तों स्वागत हैक बर फेट साब सभी का हमारे इस तनाए वीडियो में दोस्तों आज का वीडियो आप सभी बिगिनर्स के लिए बहुत ज़्यादे स्पेसल होने वाला है क्योंकि इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ PCR वैल्लू के बारे में PCR का full form होता है put call ratio और put call ratio कैसे निकाला जाता है इससे हम लोग ये कैसे पता लगा सकते हैं कि market bullish होने वाला है या bearish होने वाला है तो अगर आप भी जानना चाहते हैं ये वीडियो पूरा end तक देखेगा कहीं पर भी skip मत करिएगा चलिए आज का वीडियो से टार्ट करते हैं दोस्तों PCR का full form होता है put call ratio और जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है put और call का अनुपाद ही PCR ratio कहलाता है और इसी put और call के अनुपाद को जब हम लोग calculate करते हैं तो इससे एक value निकल करके आता है उस value को हम लोग बोलते है PCR value लेकिन इस PCR value को कैसे calculate किया जाता है क्या formula होता है और इस निकले हुए value का क्या use होने वाला है क्या interpretation होता है उसको हम लोग कैसे use कर सकते हैं सारी चीजे आज के इस video मैं आपको बताने वाला हूँ तो जैसे कि मैंने आप लोग बताया PCR ratio यानि कि put और call का ratio तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे उपर में put रखेंगे और नीचे में call का data रखेंगे तो इसको हम लोग जब calculate करेंगे तो हमारे पास एक value निकल करके आएगा उस value को हम लोग बलेंगे PCR value clear तो यहाँ पर देखे put के जगा में हम लोग open interest का data रख सकते हैं अर volume का भी डाटा रख सकते हैं और call के जगह में हम लोग open interest का डाटा रख सकتे हैं या फिर volume का भी data रख सकते हैं तो हम लोग PCR value volume का भी निकाल सकते हैं और open interest का भी निकाल सकते हैं clear तो सबसे पहले आप यहां पर देखें मैंने NSE का option chain open करके रखा हुआ है तो अभी हम लोगों को क्या करना है थोड़ा सा इस चैन को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे आपके सामने कुछ डेटा सो कर रहे हैं यहां पर open interest का data सो कर रहा है और यहां पर volume यह put side का data है clear तो यह क्या है put side का data है यहां पर जितने भी volume है वो सारे का count यहां पर सो कर रहा है और जो open interest यहां पर जितने भी दिखाई दे रहा है पूरा उपर से नीचे तक वो सारे यहां पर count करके दिखाई दे रहा है क्लियर वही यहाँ पर call side में देखेंगे तो volume यहाँ पर पूरा count किया गया है और यहाँ पर open interest पूरा तरह से count किया गया है तो अभी हम लोग open interest का PCI निकाल सकते हैं या फिर volume का भी PCI निकाल सकते हैं लेकिन इन दोनों में important कौन सा है, तो इन दोनों में important है हमारा open interest का PCR, क्यों? इसके पीछे एक reason है, यहाँ पर जितने भी आप open interest देख रहे हैं, यह सारे open interest यहाँ पर खुले हुए contract के यहाँ पर numbers दिखाई दे रहे हैं, यानि कि यहाँ पर जितना भी number 100 कर रहे हैं, इतने contract यहाँ पर खुले हैं call side में, और put side में इतने यहाँ पर open interest खुले हैं, जबकि यह जो volume होता है na, volume में जितने contract बंद कर दिये कैं हैं, उनको भी आपर count किया जाता है, और जो contract open है, उनको भी आपर volume के अंदर count किया जाता है, तो जो contract बंद हो चुके हैं, उनसे हमको कुछ ल हम लोग यहाँ पर जो PCR निकालेंगे open interest का निकालेंगे तो put का OI उपर में रखेंगे और coal का OI हम लोग नीचे की तरफ रखेंगे clear तो इसी से हम लोग PCR निकालने वाले हैं अब PCR निकालने से पहले मैं आपको थोड़ा सा कुछ important बाते बता देता हूँ दोस्तो हम लोग जो PCR निकालने वाले हैं इसको हम लोग एक sellers के perspective से देखेंगे ठीक है क्यों ऐसा यहाँ पर आप बोलोगे कि जो open interest बिल्ड हुआ है वो call sellers और call buyers के वज़े से बिल्ड हुआ है इधर भी आप यहाँ पर देखेंगे तो put sellers और put buyers के वज़े से यहाँ पर open interest बिल्ड हुआ है लेकिन फिर हम लोग call sellers के और put sellers के perspective से क्यों देखेंगे इसके पीछे एक reason है वो लोग big player है उनके पास बहुत जादा पैसा होता है वो smart money है इसलिए हम लोग क्या करेंगे put sellers के और call sellers के perspective से हम लोग data को analyze करने की कोसिस करेंगे उनके नजरिये से देखने का कोसिस करेंगे ठीक है क्योंकि उनके पास जादा पैसा है वो लोग यहाँ पर जादा पैसा लगाया करके रखे हुए है क्योंकि selling में बहुत जादा पैसे का requirement होता है तो जो sellers होते हैं उनके पास जादा दिमाख होता है उनका जादा बड़ा analysis होता है as compared to option buyers ठीक है तो हम लोग यहाँ पर open interest का data देखने वाले हैं option sellers के perspective से call and put side दोनों की तरफ clear तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे जो big player है उनका point of view क्या है कि market गिरने वाला है या फिर sideways रहने वाला है तो इन दो case में यह जो option sellers है वो profit कमाएंगे call के side में वही put के side में अगर इसको कोई sell कर रहा है तो उस sellers का point of view क्या है कि market या तो बढ़हेगा या फिर market sideways रहेगा तो इन दोनों cases में जो put sellers है वो यहाँ पर पैसे कमाएंगे तो इसलिए यहाँ पर put को sell करके रखे हुए है इसलिए यहाँ पर call को sell करके रखे हुए है तो हम लोग उनके perspective से देखने वाले हैं clear तो यहाँ पर देखिए जो call sellers हैं उनका point of view है कि market गिरने वाला है तो यहाँ पर जो data देख रहे हैं आप यह इतना ज़्यादा data है इसका मतलब बहुत सारे लोगों को यहाँ पर लगता है कि market गिरने वाला है यहाँ से उपर यहाँ पर यह जो call side में जो data देख रहा है इसका मतलब यह है कि यह हमारा क्या है resistance line है इससे उपर नहीं जाएगा market नीचे की तरफ ही जाने वाला है इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा open interest बिल्ड है तो चलिए अब हम लोग PCR को calculate करते हैं तो सारी चीजे मैंने यहाँ पर erase कर दिया है अब यहाँ पर हम लोग PCR को calculate करना सीखते हैं तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए open interest का हम लोग निकालेंगे यहाँ पर मैं open interest का data copy कर लिया calculator मैं आ करके paste कर दिया simply मैं यहाँ पर divide करने वाला हूँ अब यहाँ पर मैं call side का भी open interest copy कर लेता हूँ तो oi data मैंने copy कर लिया है यहाँ पर clear करके paste कर देता हूँ अभी मैं यहाँ पर equal कर देता हूँ तो यहाँ पर देखी कितना हमारा value आ रहा है 0.65 आ रहा है clear कितना आ रहा है 0.65 आ रहा है तो चलिए मैं यहाँ पर इसको no down कर लेता हूँ PCR कितना आ या 0.65 आया इसको हम लोग 0.6 भी लिख सकते हैं clear इसका मतलब क्या है कि market upside में reversal हो सकता है इसका मतलब market अभी बहुत ज़्यादा downside जा चुका है अब market कभी भी reversal ले सकता है उपर की तरफ इसका मतलब होता है clear तो आपको ये कैसे पता चलेगा कि इसका क्या मतलब है तो मैं आपको कुछ data point लिखा रहा हूँ उन points को आप note down कर लिजेगा ये आपके लिए बहुत ज़्यादा काम का है तो पहला point ये है कि अगर PCR value 1.7 या उससे अधिक होता है यानि कि 1.7 से अधिक 2 या 1.8 अगर ये value आते है इसका मतलब क्या हो सकता है reversal हो सकता है downside में reversal हो सकता है कि side में? downside में clear तो इसका मतलब होता है reversal हो सकता है downside में दूसरा point है कि अगर PCR value 1 से लेकर के 1.7 के बीच में आता है तो इसका मतलब market upside में जा सकता है clear और तीसरा point ये है समझाओंगा ये सारी चीज़ों को बताऊंगा तो तीसरा point है 0.7 से लेकर के अगर 1 तक इसका value आता है PCR का तो इसका मतलब क्या हो सकता है market downside में जा सकता है चौथा और last point है इसको भी आपनो down कर लिजेगा 0.7 या उससे अगर कम value आता है तो इसका मतलब हो सकता है reversal reversal हो सकता है कि side में upside में अब मैं आपको 4 का मतलब बताता हूँ देखिए reversal downside का मतलब क्या market उपर की तरफ बहुत जादा चल चुका है कहीं पर भी reversal downside में आ सकता है clear पहला point दूसरा point upside इसका मतलब अगर value PCR value 1 से 1.7 की बीच में आता है और market upside में ही चल रहा है तो ये और भी उपर की तरफ bullish हो सकता है second point clear हो गया ठीक तीसरा point क्या है 0.7 और 1 के बीच में अगर हमारा PCR value आता है इसका मतलब market downside बता रहा है clear तो market अभी नीचे की तरफ गिर रहा है और भी market नीचे की तरफ जा सकता है यहां से clear अगर आपने यहां पर PCR निकाला तो और भी नीचे की तरफ जा सकता है अगर उसका value 0.7 और 1 के बीच आता है clear और इस वाले point में क्या था अगर 1 से 1.7 के बीच में अगर हमारा value आता है मानलो market चल रहा है यहां पर आपने PCR निकाला यहां पर आपने निकाला कि 1 और 1.7 के बीच में अगर PCR आ रहा है तो इसका मतलब और भी bullish हो सकता है clear यह 3 point हो गए होंगे आपको समझ में आगे होंगे चौथा point के है 0.7 या उससे कम ठीक है 0.6, 0.5 या 0.2 अगर ऐसा value आता है इसका मतलब reverse हो सकता है upside में upside में मतलब market नीचे की तरफ गिर रहा है और आपने यहां पर PCR निकाला आपको यहां पर मिला कि 0.7 से कम है या 0.7 है इसका मतलब कही पर से भी reversal आ सकता है upside clear हो गया ये चारो point तो इन चारो point को आप अच्छे से note down कर लिजे अब मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पर कुछ data आपको calculate करके दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आए ये चीज अच्छे से clear तो सबसे पहला point अगर हम लोग यहां पर PCR निकाल रहे हैं और PCR में हमारा put का open interest मानलो की 100 है और call का open interest 50 है ठीक है तो यहां पर हम लोग इसका divide गरेंगे कितना आएगा हमारा PCR value 2 आएगा clear 5 दूना 10 तो हमारा PCR value कितना आ गया 2 आ गया अब यहां पर आप देखिए 2 कहां पर है तो 1.7 से बड़ा नंबर है PCR इसका मतलब reversal आ सकता है downside में market उपर की तरफ बहुत ज़्यादा जा चुका है यहां पर हमने PCR निकाला इसका मतलब market downside में जा सकता है second point अगर PCR value वहीं अगर मैं इसको थोड़ा सा erase कर लेता हूँ clear तो यहां पर देखिए अगर PCR का value कितना आता है अगर यहां पर 100 है ठीक है put का और call का कितना है 80 है इसका मतलब इसका value कितना आएगा 1.25 आएगा जब इसको हम लोग calculate करेंगे तो 1.25 आ रहा है इसका मतलब क्या होगा market upside जा सकता है कैसे यहां पर देखिए 1.25 किसके बीच में है तो 1 से 1.7 की बीच में है 1.25 clear 1.2 तो इसका मतलब market upside में जा सकता है clear यानकि market उपर की तरफ जा रहा है यहां पर हमने PCR calculate किया 1.25 आया इसका मतलब market और भी bullish हो सकता है ठीक है यह दो points समझ में आगे अब मैं आपको तीसरा point समझाता हूँ put का value 80 है और call का value कितना है 100 है तो यहां पर इसका value कितना आएगा 0.8 आएगा 0.8 आएगा इसका मतलब market downside हो सकता है कैसे यहां पर देखिए 0.7 से ले करके 1 के बीच में यह वाला value है इसका मतलब market downside में जा सकता है market गीर तो रहा था और यहां पर हमने PCR निकाला तो पता चला कि 0.8 है इसका मतलब market और भी नीचे जा सकता है clear यह 3 point चलिए चौथा point में आप लोगों को समझाता हूँ यह भी बहुत easy है ठीक तो यहां पर देखिए अगर हमारा put का value 50 है और call का value 100 है इसको अगर हम लोग divide करेंगे तो कितना आजाएगा 0.5 आएगा 0.5 आएगा इसका मतलब क्या market upside जा सकता है यह कैसे पता चलेगा यहां पर आप देख सकते हैं 0.7 से कम value है 0.7 से कम है इसका मतलब reverse हो सकता है upside में कैसे मानलो market नीचे की तरफ गिर रहा और यहां पर हमने पता लगाया कि अभी PCR 0.5 आ चुका है बहुत ज़्यादा गिर चुका है PCR value इसका मतलब कभी भी upside reversal देखने को मिल सकता है तो I hope कि आपको यह 4 point अच्छे से clear हो गयोंगे अब इसके पीछे क्या logic है आपको यह समझाता हूँ हम लोग यहाँ पर PCR निकाल रहे थे अब यहाँ पर देखे put का value अगर 100 है और call का value कितना है 50 है इसका मतलब 2 हमारा PCR निकल करके आया अब यहाँ पर देखे यहाँ पर जो put वाले है put seller open interest किसकी बेस पर हो रहा है हम लोग sellers के perspective से देख रहे है तो यहाँ पर put sellers 100 यहाँ पर open interest है और यहाँ पर कितने है call के open interest 50 है इसका मतलब call almost आधा है put इसका double है यानि कि put बहुत ज़्यादा high हो चुका है बहुत ज़्यादा selling करा जा चुका है put के अंदर तो यहाँ पर कभी भी reversal आ सकता है ठीक है extreme यह value यहाँ पर बढ़ चुका है बहुत ज़्यादा overvalued हो चुका है put के अंदर इसलिए यहाँ पर market यहाँ पर 2 आ रहा है तो हम लोग मान करके चल सकते हैं कि अब market में क्या हो सकता है downside reversal आ सकता है ठीक है क्या मानते हैं कि market upside जाने वाला है क्यों क्योंकि देखिए extreme नहीं है यहाँ पर 80 call का open interest और put का open interest 100 है यानि कि लगभग आस पास में है तो यहाँ पर market upside चल रहा है और PCR निकाला तो 1.25 आया तो market और भी तेजी उपर की तरफ देखने को मिल सकती है clear हो गया तो यह इसके पीछे logic है अब ध्यान से सुनेगा मैं आपको कुछ important point बताने वाला हूँ clear अगर आप intraday trading कर रहे हैं तो आपको आपको यह जो data है ठीक है यह हर आधे गंटे में आपको check करना है अगर आप intra day trading करते हैं तो अगर आप intra day करते हैं तो यह open interest जो है वो हर आधे गंटे में आपको check करते रहना है clear एक और important point है आप सभी के लिए ठीक है कि आपको इतना ज़्यादा data का आपको PCR नहीं निकालना है सबसे ज़्यादा important यह video के end में आपको दे रहा हूँ clear तो इतना ज़्यादा यहाँ पर जो open interest है पूरा सुरू से लेकर के last तक का तो उस data का आपको calculation नहीं निकालना है तो case data का निकालना है तो अभी हमारा add the money यहाँ पर चल रहा है और add the money हमारा यहाँ पर चल रहा है तो add the money से आपको कम से कम 5 से 8 strike उपर लगभग यहाँ तक और 5 से 8 strike निचे तो इतने data का ही आपको calculation करना है for high accuracy ठीक है अगर आपको accuracy बढ़ाना है तो आपको यहाँ पर इन data को add करने के बाद इन data को add कर लेंगे तो आपको open interest मिल जाएगा एक number मिलेगा और यहाँ पर सेम इसी तरह से यहाँ पर यहाँ से लेकर के यहाँ तक का data आपको calculate करना है सब को add कर लेना है और यह जो data हैगा इस data में इस data को क्या करना है? divide कर देना है तो जो भी आपका value आता है PCR value उसके हिसाब से आप अपना interpretation निकाल सकते हैं यह ज़्यादा accuracy के साथ काम करने वाला है क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखे बहुत ज़्यादा अगर आप नीचे की तरफ जाएंगे न इतना ज़्यादा अगर आप data का सब का इतना बड़ा data का calculation करेंगे देखो यहाँ पर इतना ज़्यादा open interest यहाँ पर open interest है ही नहीं इसका मतलब यहाँ पर देखो इस तरफ पूरे-पूरे open interest बिल्डे हैं तो यह जो दूर के open interest है यह hedging के purpose से काम आता है जो option sellers होते हैं वो hedge करके रखे हुए रखते हैं दूर का ताकि उनको बहुत ज़्यादा loss अचानक से ना हो तो यहाँ पर यह hedging के purpose से use किया गया है इन सब data का आपको use नहीं करना है clear तो यहाँ पर जो open interest का data यह वाला दिखाई दे रहा है इसको आपको calculate नहीं करना है calculate किसको करना है calculate उपर के यहाँ पर जो add domain दिखाई दे रहा है ये वाला एट दमनी जो दिखाई दे रहा है इसके 5 से 8 स्ट्राइक उपर 5 से 8 स्ट्राइक नीचे और इतने ही डाटा का आपको कल्कुलेशन करना है और उसी में आपको PCR वैलू निकालना है और उसी के मदद से आपको ये पता लगाना है कि मार्केट अफसेट जाएगा या डाउनसेड याएगा और दोस्तों अभी मैंने आप लोग को जो PCR का चार वैलू दिखाया ना कि 1.7 से उपर रहेगा तो क्या होगा 0.7 से नीचे रहेगा तो क्या होगा तो ये कोई पत्थर की लखीर नहीं है इसको हमने अपने हिसाब से प्रेडिक्ट करके निकाला हुआ अब ये जरूरी नहीं है कि मार्केट में हर समय काम करे तो ये जो नंबर्स है ये थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकते हैं ये कोई पत्थर की लखीर नहीं है तो आई होब आपको ये चार पॉइंट बताया इसके अंदर वो मेजर पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो और इसी वीडियो से लेटेड अगर कोई भी डाउट या कोई भी कन्फियूजन है तो आप चैट सेक्षन में पूछ सकते हैं फिलाला भी कले स्टूडम बस इतना ही मिलते हैं ने स्टूडम ए तब तक लिए जय हिंद जय भारत